Good morning students, how are you? बच्चों, yesterday we read about class third chapter number famous Indians. बच्चों, कल हमने आपकी क्लास थर्ड में फेमस इंडियंस के बारे में पढ़ा था। ओके बच्चों, today is this chapter moving around. बच्चों, आज हम आपका जो चैप्टर है उसका टाइटल है मूविंग अराउंड, यहाँ घूमना। बच्चों, आज हम कुछ ट्रांसपोर्ट के नेम के बारे में पढ़ेंगे, ट्रांसपोर्ट के बारे में जानकारी लेंगे। So come and get information about transport means. देखिए, आज हम ट्रांसपोर्ट के बारे में जानेंगे अपने इस चैप्टर में। सो let start, आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, here are some means of transport. Read the clues of identity, then pick your answer from the help box. बच्चों, यहाँ पर हमें कुछ ट्रांसपोर्ट के नाम दिए गए हैं। Read the clue to identity them, pick your answer from the help box. बच्चों, हमें इनकी पहचान करके देखिए, पिक्चर दी गई है, हमें यहाँ पर इनके बारे में बताया गया है। इनकी पहचान करके इस हेल्प बॉक्स से यहाँ पर हमें इनके नेम को लिखना है। आइए स्टार्ट करते हैं बच्चों। First point first, this is this large sailing boat is mostly used for racing और प्लेजर राइड्स। बच्चों, यह लार्ज बड़ी सेलिंग बोट, यह बड़ी नाव ज़्यादातर अधिकतर, यह बड़ी नाव अधिकतर रेसिंग या खुशी, मोस्टली अधिकतर रेसिंग या खुशी के लिए उपयोग की जाती है। बच्चों, यह बड़ी नाव रेसिंग या खुशी की सवारी के लिए उपयोग की जाती है। तो बच्चों, ये हमारी क्या है, याच। देखिए, ये इसकी पिक्चर है। ओके, अब सेकंड देखेंगे आप। This aircraft has rotating blades which help to the fly. बच्चों, आप सभी समझ गए होंगे, इस विमान में घूर्णन ब्लेड होते हैं। देखिए, ये रहे यहाँ पे, ये ब्लेड हो गए, which help it to fly, जो इसे उड़ने में मदद करते हैं। आप सभी समझ गए होंगे कि ये हमारा कौन सा ट्रांसपोर्ट है, ये हमारा हेलीकॉप्टर। देखिए, ये यहाँ पर हेलीकॉप्टर का आपको पिक्चर दिखाई गई है। देखिए, इसके ऊपर यहाँ पर दो ये ब्लेड होते हैं, इन ब्लेडों की सहायता से ही हेलीकॉप्टर को उड़ाया जाता है। ओके, आप देखिए थर्ड पॉइंट पर आ जाइए बेटा। यहाँ पर this is a small train like public transport which runs on tracks. बच्चों, यह एक छोटी ट्रेन जैसे परिवहन है, छोटी ट्रेन होती है ये सार्वजनिक परिवहन है जो पटरियों पर चलती है, जो पटरियों पर चलती है। इसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसे हम? ट्राम, ट्राम। देखिए ओके, ये होती है हमारी ये वाली छोटी होती है ये जो पटरियों पर चलती है। ओके, अब देखिए four, a found in places covered permanently, permanently with snow. Found is places covered permanently with snow. These are drawn by dogs. बच्चों, आपने मूवी में भी देखा होगा, बर्फ से स्थायी रूप से ढके स्थानों पर ही पाए जाते हैं, इन्हें कुत्तों द्वारा खींचा जाता है। आपने मूवी में भी देखा होगा बच्चों, एक होती है जो चारों तरफ से बर्फ से ढकी हुई होती है और इन्हें कुत्तों द्वारा भी खींचा जाता है, जिसमें सब बैठ जाते हैं और कुत्ते उन्हें खींचते हैं। तो ये बच्चों ये है हमारी। अच्छा ओके, फिफ्थ देखिए, this is a house on wheels. यह पहियों पर एक घर है, यह पहियों पर एक घर है, इसे बोलते हैं हम कारवान। क्या बोलते हैं? कारवान। देखिए ये हमारा होता है, कौन सा है बच्चों ये? ये हमारा ये। ओके, अब आइए सिक्स पर। This is a boat which carries passenger और गुड्स का ओवर शॉर्ट डिस्टेंस। बच्चों, यह एक ऐसी नाव है जो कम दूरी पर यात्रियों का सामान को ले जाती है। बच्चों, ये एक ऐसी नाव होती है जो थोड़ी दूरी पर यात्रियों के सामान को ले जाती है। ये हमारी ये, इसे हम बोलते हैं फेरी। ओके, अब आप देखिए यहाँ पर आपको इन सिक्स पॉइंट बता दिए गए हैं और इनकी पिक्चर भी दिखाई गई है आपको, तो इनके बारे में आपको पता चल गया होगा कि ये किस काम आते हैं और ये कौन-कौन से होते हैं। आइए अब देखते हैं fact file. Okay, the world's first practical helicopter was designed and built by Igor Sikorsky in 1939। बच्चों, दुनिया का पहला हेलीकॉप्टर, देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दुनिया का पहला हेलीकॉप्टर 1939 में इगोर सिकोरस्की द्वारा डिजाइन और निर्मित किया गया था। मतलब कि सिक्योर और स्काई ने, इगोर ने इसको बनाया था 1939 में। It was called Sikorsky V S three hundred. इसे Sikorsky V S three hundred कहा जाता है क्योंकि इनके नाम पर इसका नाम रखा गया था। अब आइए देखिए think box. We should walk to nearby places instead of riding in a car. Discuss why this is important. बच्चों, हमें कार में सवार होने के बजाय आसपास की जगहों पर चलना चाहिए। मतलब जो मतलब इसका मतलब बच्चों, जो आसपास हमारी जगह होती है, हम उसमें कार में ना जाकर हमें क्या करना चाहिए, हमें ऐसे ही पैदल ही जाना चाहिए। ओके, तो why is, why this is important, यह महत्वपूर्ण क्यों है, आइए इस पर चर्चा करते हैं, डिस्कस। हमें इस पर चर्चा करनी है कि यह हमारे लिए कैसे लाभदायक हो सकता है, महत्वपूर्ण क्यों है। जो आसपास की जगह है हमें उन्हें कार में ना जाकर ऐसे ही जाना चाहिए। तो बच्चों हम इस पर डिस्कस करेंगे, आप भी अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस करना। ओके, तो बच्चों ये हमारा आज का चैप्टर हो चुका है मूविंग अराउंड। आप इसे अच्छे से रीड करेंगे और इस चैप्टर को अच्छे से समझेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.